नमस्कार, मैं हूं आदित्य और मेरे साथ हैं तनवीर आजम जी। आज हम बात करेंगे exit poll को लेके। लोकसभा चुनाव 2024 के एग्जिट पोल्स के नतीजे आ चुके हैं और इसको लेके राजनीतिक सरगर्मियां बनी हुई है। क्या लगता है सर, किस तरह से माहौल बना हुआ है exit poll का?
देखिए, exit poll सारे स्टेट के आ रहे हैं धीरे धीरे करके और अलग अलग चैनल्स पे अलग अलग तरीके से आ रहे हैं।
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
सबसे पहले हम लोग DNA एडिटर्स टेबल पे Karnataka की बात करते हैं।
जी जी जी।
Karnataka में 28 सीटें हैं और पिछले बार बीजेपी ने यहाँ से 25 सीटें जीती थी, दो सीटें जेडीएस के पास गई थी और एक सीट जो थी वो कांग्रेस के पास गई थी बेंगलुरु रूरल की।
जी जी जी। जी जी। जी जी।
इस बार ये उम्मीद थी कि मतलब कांग्रेस वहाँ बेहतर करेगी, क्योंकि कांग्रेस ने पिछले साल जो विधानसभा के चुनाव हुए थे उसमें बड़ा बेहतर प्रदर्शन किया था और काफ़ी प्रचंड बहुमत से आए थे।
जी जी जी।
तो ऐसी एक संभावना थी कि 28 में से कांग्रेस मतलब 13-14 सीटें निकाल लेगी और बाकी बीजेपी को नुकसान होगा 8 से 10 सीटों का।
जी जी। बिल्कुल।
लेकिन जो exit poll के नतीजे आए हैं और अलग अलग जो नतीजों को हम लोगों ने देखा तो उससे हमें जो एक एवरेज निकल रहा है वो ये निकल रहा है कि बीजेपी 20 से 22 सीटें अभी भी निकाल रही है Karnataka में और कांग्रेस के खाते में 4 से 6 सीटें जा रही हैं और 2 से 3 सीटें जेडीएस के खाते में जा रही है।
जी जी। जी।
जेडीएस भी NDA का ही इस बार हिस्सा है क्योंकि वो मतलब बीजेपी के साथ अलायंस करके लड़ रहे हैं।
जी बिल्कुल।
मुझे ये लगता है कि मतलब अगर मैं अपनी बात करूं तो हम अभी कुछ दिन पहले जब चुनाव थे रायबरेली में हम लोग जब थे वहाँ पे, तो Karnataka के ही एक बहुत सीनियर कांग्रेस लीडर जो कि कांग्रेस के स्ट्रेटजी मीटिंग्स में हर मीटिंग के हिस्सा होते हैं, उनसे हमारी बात हुई थी ऑफ कैमरा खाने के बाद।
जी जी।
तो वो ये कह रहे थे कि Karnataka में हम डबल डिजिट में तो पक्का आएंगे, लेकिन ये जो exit poll के नतीजे हैं ये उनसे बिल्कुल विपरीत हैं।
जी। जी।
तो ये मतलब तो इसमें मुझे कहने में अब कोई दो राय नहीं है कि मोदी फैक्टर शायद वही हुआ है कि स्टेट के चुनाव में तो लोगों ने वहाँ पे मतलब Siddaramaiah और डी के शिव कुमार को देख के वोट दे दिया, लेकिन लोकसभा चुनाव की बारी जब आई तो लोगों के शायद उनके दिमाग में मोदी फैक्टर रहा और उन्होंने मोदी के नाम पे वोट दिया है, क्योंकि अदरवाइज़ कोई और फैक्टर नहीं दिखता कि जिसकी वजह से बीजेपी Karnataka में मतलब 20 से ज़्यादा सीटें लाती।
जी। जी जी। जी जी जी। जी जी।
अगर मोदी को आप हटा दें तो बीजेपी इस स्थिति में नहीं थी कि, और प्लस Karnataka में बीजेपी थोड़ी कमज़ोर हो चुकी है, पहले की वाली बीजेपी नहीं है।
जी जी जी।
और असेंबली इलेक्शन के बाद वहाँ इन फाइटिंग भी है, क्लियर लीडरशिप नहीं है, एक दो बीजेपी के लीडर बागी हो गए जैसे ईश्वरप्पा, वो अलग जाके उन्होंने चुनाव लड़ लिया।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उसके बाद भी अगर बीजेपी, अगर ये exit poll है, मतलब ये एग्जैक्ट पोल नहीं है, मैं अपने दर्शकों को ये क्लियर कर दूं, इसके बाद भी अगर बीजेपी ये बचाने में कामयाब हो जाती है, अगर ये यहाँ पे एक दो सीटों का ही उनको नुकसान होता है, तो ये बहुत बड़ी मतलब बीजेपी के लिए जीत है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
और कांग्रेस के लिए ये एक ज़रूर झटका है, क्योंकि कांग्रेस अपने सीटों को ऐड करना चाह रही थी और उनको लग रहा था कि वो साउथ से ज़्यादा ऐड करेंगे, नॉर्थ में तो कांग्रेस ऐसे भी बहुत कमज़ोर हो चुकी है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन Karnataka में भी अगर वो, हाँ, एक से अगर वो पाँच छः पे आते हैं तो थोड़ा एडिशन तो है, लेकिन वो जो एम कर रहे थे 12 से 15 सीटों का कि भाई 10-12 सीटें हम गेन कर लेंगे, वो exit poll के इसमें तो तो होता हुआ नहीं दिख रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, जैसे कि उनका परफॉर्मेंस भी हमने देखा विधानसभा के चुनाव में, बहुत ही अच्छा था। और साथ में अगर बात करें, कांग्रेस वो पार्टी है जिनके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी Karnataka से आते हैं और कहीं ना कहीं जो Karnataka में जो दलित आबादी है या मुस्लिम आबादी है उसका एक ख़ास सपोर्ट उनको दिखता मिलता आया है।
बिल्कुल, खड़गे जी वहाँ से हैं, वो भी है,
तो इस चुनाव में जैसे अलग-अलग फैक्टर्स रहे और जैसे आपने बताया कि भारतीय जनता पार्टी में चाहे वो लिंगायत ही तबके की बात की जाए तो येदियुरप्पा और जगदीश शेट्टार के अंदर भी इनफाइटिंग देखने को मिली, लेकिन कांग्रेस इसको किसी मतलब कन्वर्ट नहीं कर पा रही है या क्या लगता है?
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, मतलब मुझे ये लगता है कि कांग्रेस इसे, देखिए जब विधानसभा के चुनाव थे तो उन्होंने बहुत सारी गारंटी दी थी और वो उसके पर मतलब उनको वोट भी मिले, और जैसी लोकल जो ground रिपोर्ट थी कि यहाँ पे गारंटीज उन्होंने पूरी भी की, महिलाएं भी कांग्रेस के साथ थीं और महिलाओं ने भी कांग्रेस के लिए वोट किया।
जी जी जी। जी। जी।
जो मतलब मुस्लिम आबादी थी उनके लिए भी ये हुआ कि अब क्योंकि बीजेपी जेडीएस के साथ चली गई है तो मुस्लिम आबादी भी कांग्रेस की तरफ आएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
डीके शिव कुमार वोकालिगा के स्ट्रांग लीडर हैं और ये जो आपके Siddaramaiah हैं ये बैकवर्ड जो कुरुबा जाती है उनसे आते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो समीकरण सारे कांग्रेस के फेवर में है, लेकिन उसके बाद भी मैं exit poll में ये दिख रहा है कि कांग्रेस उसको उस तरीके से नहीं, मतलब स्ट्राइक रेट एक से पाँच छः होना अच्छी बात है, लेकिन ये उस तरीके का चुनाव था जहां कांग्रेस को बहुत बेहतर परफॉर्मेंस करना चाहिए था, लेकिन वो कर नहीं पाई।
बिल्कुल। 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 और Karnataka में एक चीज़ और देखने को मिली है, जो नॉर्थ Karnataka है, जो बेलगावी और ये एरिया है, वहाँ बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, कोस्टल Karnataka, नॉर्थ Karnataka ये बीजेपी का,
और वहीं बिल्कुल, और दक्षिण Karnataka में मामला थोड़ा सा दोनों के बीच टक्कर का रहा है। तो जैसे Lok Sabha का जो चुनाव है, अभी तो खैर exit poll की बात हो रही है, क्या लगता है कि जो बीजेपी का जो स्ट्रांग होल्ड है वो बरकरार है, मतलब उस पे जो लोकसभा चुनाव की मैं बात कर रहा हूँ, विधानसभा में जो परिणाम थे वो बिल्कुल ही अलग थे इससे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो कांग्रेस ने जहां गेन करना था बीजेपी के स्ट्रांग होल्ड में, वो उन्हें वो हासिल नहीं हो पाया।
हाँ, अब देखिए, अब अभी ये ब्रेक नहीं हो पाया है कि अगर कांग्रेस को पाँच छः सीटें मिल रही हैं तो वो कौन से मिल रही है।
जी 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 जी।
बेंगलोर रूरल पिछले बार वो जीते थे, तो क्या ये बेंगलोर में कुछ सीटें जीत रहे हैं या कहीं ऐसी जगह से जीत रहे हैं जहाँ पे इनके स्ट्रांग होल्ड बन रहे हैं धीरे धीरे।
बिल्कुल। जी जी। जी जी।
और देखिए जेडीएस तीन सीटों पे लड़ रही है और अगर वो दो तीन सीट जीत रही है, हसन मंड्या वाली सीटें अगर वो जीत रही है, इसका मतलब है कि जेडीएस का जो अपना एक कोर बैंक वोट बैंक है वो अभी भी बरकरार है और बीजेपी ने उनके साथ टाई अप करके अपना ही फ़ायदा किया।
जी। जी। जी जी।
बीजेपी के लिए एक स्ट्रेटेजिक विक्ट्री भी कहूँगा मैं, अगर ये नतीजे जो आंकड़े हैं या अगर exit poll के अगर ये नतीजे में तब्दील हो जाते हैं तो
जी बिल्कुल। जी सर, एक सवाल ये है, जैसे कि हमने देखा कि शुरुआती चरणों में ही Karnataka का जो चुनाव है वो संपन्न हो गया।
चुनाव हो गया।
अगर ये आखिरी फेज तक जाता तो क्या आप, आपको लगता है कि परिणाम थोड़े से अलग होंगे होते?
देखिए, अगर आखिरी फेज तक जाता तो शायद प्रज्वल रेवन्ना वाला जो इंसिडेंट हुआ था वो शायद थोड़ा सा बीजेपी को डेंट करता, क्योंकि देखिए महिला वोटर जो है वो मोदी की बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्टर है अक्रॉस इंडिया, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि वो मतलब उन्होंने उनके लिए बहुत सारा योजनाएं चलाई हैं, उनको फ़ायदा हुआ है उनसे।
जी बिल्कुल। जी जी जी। बिल्कुल।
लेकिन क्योंकि वो तब तक जब तक ये पूरा एपिसोड निकल के आया तब तक वहाँ चुनाव संपन्न हो चुके थे, तो उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
जी जी।
अब जो मतलब मेरा जो अपना पर्सनल आकलन है, मुझे लगता है कि इसमें मतलब चाहे कांग्रेस वाले कुछ भी बोले, मतलब Karnataka में कांग्रेस इतने सारे एग्जिट पोल मतलब गलत होने के लिए होते हैं, हुए भी हैं, लेकिन पाँच छः से बढ़ के वो दो चार सीट और एक दो तीन बढ़ जाएंगे, दस से, लेकिन जो उनका अपना एक आकलन था, अपना एक अनुमान था कि पंद्रह सोलह सीटें, वो तो नहीं हो पाएगी।
जी जी जी। बिल्कुल। मतलब उनका मानना था वो या तो लीड करेंगे या मामला फिफ्टी फिफ्टी का रहेगा, लेकिन सिंगल लार्जेस्ट पार्टी वो नहीं हुआ।
हाँ, वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के उभरेंगे, लेकिन वो नहीं हो पाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है।
और एक जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, चूँकि साउथ का वो राज्य है जहाँ पे भारतीय जनता पार्टी नाइन्टीज़ से ही काफ़ी स्ट्रांग रही है, वहाँ पे जेडीएस के साथ गठबंधन में जाना, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए क्या, उसके क्या समीकरण है?
नहीं देखिए, जेडीएस के साथ इसलिए गठबंधन में गए क्योंकि उनको ये लगा कि वोकालिगा जो उनका जो वोट बैंक है, लिंगायत इनके साथ है, वोकालिगा अगर आ जाएगा तो वो और मतलब उनको फ़ायदा ही होगा, नुकसान तो नहीं हुआ उनको।
जी। लार्जेस्ट जी वोटर है। जी जी जी।
और उनको उन्होंने सीटें भी ज़्यादा नहीं मांगी, केवल तीन सीटों पे उन्होंने ली और वो तीनों सीटें उनकी थी।
बिल्कुल, तीन से।
तो ये है कि मतलब दर्शकों को मतलब रिकैप कर रहे हैं ख़त्म करने से पहले अपने इस डिस्कशन को, तो मुझे लगता है कि Karnataka में इस बार भी बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के उभरेगी और नंबर टू पे कांग्रेस रहेगी।
जी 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 जी। जी बन के उभरेगी।
मतलब पाँच छः अनुमान है, सात आठ हो जाए, दस के करीब, दस से नीचे ही रहेगी बीजेपी।
बिल्कुल, जैसा कि आपने देखा कि Karnataka को लेकर हमने जो एग्जिट पोल के नतीजे आए हैं, अलग-अलग समीकरणों पे चर्चा की, बात की। dna के साथ बने रहिए। शुक्रिया।